आज की टॉपिक थोड़ी सी सेंसिटिव है लेकिन बहुत ही ज़रूरी है उसको भी कवर कर पाना, क्योंकि आपने देखा होगा कि कई बार जो हमारी लाइफ स्टाइल होती है काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस होता है, घर परिवार का स्ट्रेस होता है, बाहर इतने ज़्यादा पॉल्यूशन होते हैं और ऊपर से एक भी ज़्यादा स्ट्रेस इतना बढ़ जाता है कि अगर आपको कंसीव करने में दिक्कतें होती हैं तो जो सोसाइटल प्रेशर होती हैं उसकी वजह से भी कई बार आप एंग्जाइटी के शिकार होते हैं। और उस एंग्जाइटी की वजह से दो चीज़ें काफ़ी ज़्यादा कॉमनली देखी जा रही हैं, फीमेल में वजाइनल ड्राइनेस आना और मेल में इरेक्टाइल डिसफंक्शन होना। तो आज मैं इरेक्टाइल डिसफंक्शन के बारे में कुछ आपको शॉर्ट नॉलेज देना चाहती हूँ। अगर इस तरह की प्रॉब्लम आपके साथ हो रही है तो इसको देखना, उसको संवारना, उसको ठीक करना आपकी जिम्मेदारी है। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल Twins My World पे बहुत बहुत स्वागत है। हालांकि ये टॉपिक आपको बहुत ज़्यादा टैबू लग सकता है, लेकिन टैबू लगने की कोई भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये एक रियल प्रॉब्लम है। कई बार क्या होता है कि प्रेगनेंसी में सिर्फ आपका परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करता है, लेकिन सही टाइम पे जो मेल के सेल्स होते हैं अगर वो हेल्दी होंगे और साथ ही साथ जो फीमेल का अंडा है वो भी अगर हेल्दी है तभी जाके आपकी प्रेगनेंसी रुकती है। लेकिन उसके पहले आपको रिलेशन मेंटेन करना ज़रूरी होता है। लेकिन रिलेशन के दौरान अगर आप सोच सकते हैं कि अगर मेल के साथ इस तरह की प्रॉब्लम हो रही है तो रिलेशन प्लान करने में भी आपको दिक्कतें होती हैं। तो ये दिक्कतें बेसिकली क्यों हो रही हैं, तो उसका एक मेन रीज़न ये हो सकता है कि जब भी पुरुषों के साथ अगर उनके ब्लड प्रेशर का अगर वैल्यू ज़्यादा आ रही है, जैसे कि जनरल केसेस में आपने देखा होगा तीस, बत्तीस, पैंतीस साल के भी आयु के जो पुरुष होते हैं उनको भी बी पी की समस्या आगे चल के हो रही है। उसका रीज़न यही है कि आपको इतने ज़्यादा जो आपका स्ट्रेस चल रहा है, दूसरी चीज़ है जो आपका खान पान है वो भी बिल्कुल अच्छी तरह से परफेक्ट नहीं है जिसके अंदर सारे के सारे न्यूट्रिएंट हैं। तो अगर आप अच्छी न्यूट्रिशियस फूड नहीं लेते हैं, जब अगर आप पोषक तत्वों से भरा हुआ भोजन नहीं लेते हैं, आपको कुछ ना कुछ आपके फूड में कमी आ जाती है। और पुरुषों की एक आदत होती है जनरल केसेस में कि ऊपर से वो नमक वगैरह छिड़क करके खाने लगते हैं, तो ये धीरे धीरे जब आप उसको प्रैक्टिस बनाते हैं तो आपकी बॉडी में पानी होल्ड करने लगता है। पानी होल्ड करने की वजह से होता क्या है कि वाटर रिटेंशन की वजह से सारे ऑर्गन्स भी आपके थोड़े से बल्कि हो सकते हैं। और आपने देखा होगा कि कम आयु में भी बहुत सारे मेल को शिकायत ये होती है कि उनके लीवर बल्कि हो जाते हैं, जो फैटी लीवर होने की समस्या कई बार मेल को इस वजह से भी होती है। क्योंकि अगर उसके रीज़न पूछा जाएगा कि फैटी लीवर के क्या रीज़न हो सकते हैं, तो बहुत सारे लोग बोलेंगे कि मैं तो अल्कोहल नहीं लेता हूँ या मैं बहुत ज़्यादा तेल मिर्च मसाले या नॉनवेज का सेवन नहीं करता हूँ, फिर भी मुझे बल्कि लीवर क्यों हो गया या फैटी लीवर क्यों हो गया। तो फैटी लीवर का ये असर बिल्कुल आपका सिर्फ और सिर्फ नमक के इंटेक से होता है। तो नमक का इंटेक जो आप लेते हैं जिससे कि वाटर रिटेंशन आपकी बॉडी में बढ़ता है, तो उससे ना सिर्फ आपके लीवर में परेशानी आती है बल्कि आपके ब्लड प्रेशर का जो वैल्यू होता है वो भी बढ़ता है। और जब अगर आपका ब्लड प्रेशर बढ़ेगा तो होता क्या है कि जो आपके वेन्स होते हैं उनमें प्रॉपर मात्रा में ब्लड का सर्कुलेशन नहीं जाता है।
जब प्रॉपर ब्लड का सर्कुलेशन नहीं जाता है, ब्लड का प्रेशर बढ़ने लगता है, हार्ट को बहुत ज़्यादा पंप करना पड़ता है। ऐसे केस में प्रॉपर मात्रा में आपके रिप्रोडक्टिव अंगों में भी आपके वेंस में ब्लड का फ्लो नहीं जाता है, जिसकी वजह से ये इरेक्टाइल डिसफंक्शन यानी कि ई डी होती है। और एज अ रिजल्ट बहुत सारे पुरुषों के साथ ये देखा जाता है कि समय के साथ साथ अगर उनको कंसीव नहीं हुआ है तो ये प्रॉब्लम और भी ज़्यादा उनको हावी हो जाती है। लेकिन ऑलरेडी अगर आपका एक बच्चा है, दो बच्चा है, लेकिन बाद में आपकी सेक्स लाइफ भी काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब होती है इसकी वजह से। तो आपको ये समझने की ज़रूरत है कि राइट फ्रॉम the beginning आपको छोटी छोटी चीज़ों के ऊपर ध्यान रखना ज़रूरी है कि आप किस तरह की डाइट लेते हैं, किस तरह से आपकी लाइफ स्टाइल है। ऊपर से अगर आप नमक खाते हैं, बहुत ज़्यादा तेल मिर्च मसालों का सेवन करते हैं, आपको ड्रिंकिंग करना या स्मोकिंग करना, बहुत ज़्यादा आप क्रोनिक आप चेन स्मोकर हैं, इस तरह की जो चीज़ें हैं वो एक बार ऑल ऑफ अ सडन आपके शरीर में रोग नहीं देके जाती है, लेकिन लॉन्ग टर्म पे ये इसका बहुत बुरा असर आपके हर चीज़ के ऊपर पड़ता है। लेकिन जिनको भी अगर प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हुई है उनके ऊपर ये कुछ ज़्यादा ही प्रेशराइज हो जाते हैं और प्रेशर के वजह से भी कई बार आपको ई डी का सामना करना पड़ता है। लेकिन इसके दूसरे पहलू भी होते हैं कि अगर आपको एंग्जाइटी हो रही है, अगर आपको कई बार आपको परफॉर्मेंस को लेके भी बहुत ज़्यादा अगर घबराहट होती है, उस टाइम पे भी ई डी फील होती है, लेकिन वो टेम्पररी बेसिस पे होती है। लेकिन अगर आपको वेंस की वजह से, अगर वेंस में अच्छी तरह से ब्लड का सर्कुलेशन नहीं होता है जिसकी वजह से ई डी होती है, तो ये लंबे समय ये प्रॉब्लम हो सकती है और आगे चल के भी मतलब कपल्स को परेशानी होती है। दूसरी चीज़ मैं कि अगर फीमेल की बात करूं तो फीमेल को भी अगर कहीं ना कहीं उनके अगर बॉडी में हार्मोन सही से काम नहीं करते हैं तो वजाइनल ड्राइनेस की समस्या होती है। और ये समस्या कोई छोटी मोटी समस्या नहीं है, ये दोनों ही समस्या आपके जो पर्सनल लाइफ है उसको डिस्टर्ब करती है, जिसकी वजह से भी कई बार प्रेगनेंसी नहीं रुकती है। तो ऐसे केस में अपने गायनेकोलॉजिस्ट से, अपने जो एक्सपर्ट हैं उनसे मिलना, उनसे बात करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ये बिल्कुल ना सोचिएगा कि शर्म आ रही है, हम कैसे बात करें, क्या करें। आपको जो ज़रूरी चीज़ है उसके ऊपर वर्क करना ज़रूरी है और छोटे छोटे से चेंजेस अपने लाइफ स्टाइल में ज़रूर करें ताकि आगे चल के कोई भी परेशानी ना हो। होपफुली आपको इस वीडियो में सही जानकारी मैंने दी है। अगर वीडियो की जानकारी अच्छी लगी और आपको इमीडिएटली एक्शन लेने की ज़रूरत है, अपने एक्सपर्ट से मिलने की ज़रूरत है, तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको लगता है ये प्रॉब्लम है तो अपने एक्सपर्ट से ज़रूर मिले, काउंसलिंग भी करा सकते हैं, या फिर अगर आपको कुछ फिजिकल प्रॉब्लम है जैसे मैंने वेंस की बात की तो उसके ऊपर भी आप treatment ले सकते हैं ताकि आगे चलकर प्रेगनेंसी में कोई भी परेशानी ना हो। होपफुली आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर शेयर और सब्सक्राइब करें और मुझे इंस्टाग्राम पे और फेसबुक का जो मेरा पेज है उसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching Twins My World.